Hello students, welcome again to learn with Ditiman. आज हम करने वाले हैं चैप्टर सेवन कानून एवं भारतीय न्यायपालिका। तो ये चैप्टर भी आपके लिए इम्पोर्टेंट रहेगा। इसमें हम Supreme court, high court इसके बारे में पढ़ेंगे और यहाँ आपको अच्छे से समझना जरूरी है क्योंकि आप यहाँ अच्छे से समझ पाते हैं उसके बाद ही नेक्स्ट क्लासेस में इनको भी समझ पाएंगे। तो यहीं पर आप इन चीज़ों को समझ लीजिए, क्वेश्चन के आंसर यहीं पर आप याद कर लीजिए। देखिए लास्ट वीडियो जो हमने किया था, चैप्टर का नाम था संघीय सरकार, वहां पर एक क्वेश्चन में थोड़ा सा आ, मिस हो गया था। तो एक बच्चे ने कमेंट किया था कि मैम इसका आंसर जो है वो है आ, यह नहीं है। तो देखिए वहां पर मैंने एक क्वेश्चन पूछा था कि राज्यसभा का कार्यकाल कितना होता है, तो वो उस क्वेश्चन में एक वर्ड लिखना भूल गई थी कि राज्यसभा के सदस्यों का कार्यकाल कितना होता है। ठीक है, ये पूछना था कि राज्यसभा के सदस्यों का कार्यकाल कितना होता है, तो उनका कार्यकाल होता है छह वर्ष का। ठीक है, तो राज्यसभा का कार्यकाल नहीं होता है, राज्यसभा के सदस्यों का कार्यकाल होता है छह वर्ष का। तो इसे आप याद रखिएगा क्योंकि राज्यसभा तो एक स्थायी सदन है, इसके सदस्यों का कार्यकाल जो छह वर्ष का होता है, परंतु प्रत्येक दो वर्ष बाद एक तिहाई सदस्य जो है वो रिटायर्ड हो जाते हैं और उनके स्थान पर दोबारा से एक तिहाई सदस्यों को चुन लिया जाता है। ठीक है, तो ये इंफॉर्मेशन थी, आप ऐड कर लेना। चलिए आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन वन है, अवयस्क द्वारा कोई दुर्घटना करने पर भारतीय दंड संहिता की किस धारा के तहत मुकदमा दर्ज होता है? तो इसका आंसर है धारा 304 या 337। अब देखिए इसी तरीके के प्रश्न जो है वो आपके अभी पुलिस कांस्टेबल का जो एग्जाम हुआ था वहां पर पूछा गया था। तो हम कर रहे हैं क्लास एट्थ को चैप्टर सेवन, तो वहां पर भी इस टाइप के क्वेश्चन जो है वो हैं, इसीलिए हर क्वेश्चन जो है वो आपके लिए इंपॉर्टेंट रहता है। सूचना का अधिकार अधिनियम कब बनाया गया? सूचना का अधिकार अधिनियम बनाया गया 2005 में। सूचना का अधिकार अधिनियम कब बनाया गया? 2005 में। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्ड, सरकार के कितने अंग होते हैं? हमने देखा था कि संसद के कितने अंग होते हैं? तीन अंग होते हैं, राष्ट्रपति, लोकसभा और राज्यसभा। संसद के दो सदन होते हैं, लोकसभा और राज्यसभा। यहाँ पूछा है सरकार के कितने अंग होते हैं, तो सरकार के अंग हैं व्यवस्थापिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका। क्वेश्चन नंबर फोर, यदि केंद्र व राज्य सरकार के बीच आपस में कोई मतभेद हो जाए तो उन्हें कौन दूर करेंगे? तो यह कार्य जो होता है वह सर्वोच्च न्यायालय का होता है, Supreme court का होता है कि अगर केंद्र और राज्य सरकारों के बीच किसी बात पर आपस में कोई मतभेद हो जाए तो सर्वोच्च न्यायालय जो है वह इन मतभेदों को दूर करता है।
क्वेश्चन नंबर फाइव, क्योंकि हमें पता है कि सर्वोच्च जो न्यायालय है, न्यायपालिका है हमारी, वो स्वतंत्र न्यायपालिका है और वह कार्यपालिका और व्यवस्थापिका इनसे दोनों से ही अलग है, इसीलिए न्यायपालिका को यह अधिकार है। सर्वोच्च न्यायालय कहाँ स्थित है? सर्वोच्च न्यायालय दिल्ली में स्थित है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सिक्स, क्या सर्वोच्च न्यायालय द्वारा बनाए गए कानून का संशोधन कर सकती है? सर्वोच्च न्यायालय द्वारा जो कानून बनाए गए हैं क्या उन्हें उनका संशोधन किया जा सकता है? तो इसका आंसर होगा हाँ। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सेवन, भारत देश में कैसी न्यायपालिका की व्यवस्था है? तो भारत में स्वतंत्र और एकीकृत न्यायपालिका है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर एट, हमारी न्यायपालिका का सबसे बड़ा न्यायालय कौन सा है? तो हमारी जो न्यायपालिका के जो तीन स्तर हैं, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट, हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट। तो सबसे बड़ा न्यायालय है हमारी सर्वोच्च न्यायालय, सुप्रीम कोर्ट, जिसे अंतिम अपीलीय न्यायालय कहते हैं। क्वेश्चन नाइन, सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करते हैं? तो इनके न्यायाधीश जो होते हैं, मुख्य न्यायाधीश, उनकी नियुक्ति करते हैं राष्ट्रपति। याद रखना है, सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति करते हैं राष्ट्रपति। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर टेन, मुख्य न्यायालय की सलाह से कौन अन्य न्यायाधीशों की नियुक्ति करते हैं? तो आंसर है राष्ट्रपति। राष्ट्रपति सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीशों की नियुक्ति करते हैं और अन्य न्यायाधीशों की नियुक्ति वह मुख्य न्यायाधीश की सलाह पर करते हैं। यहाँ आएगा मुख्य न्यायाधीश, मुख्य न्यायाधीश की सलाह पर राष्ट्रपति अन्य न्यायाधीशों की नियुक्ति करते हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवन, सर्वोच्च न्यायालय का न्यायाधीश बनने के लिए व्यक्ति की मुख्य योग्यता क्या है? तो इसका आंसर है कि एक तो भारत का नागरिक होना चाहिए, उच्च न्यायालय यानी हाई कोर्ट में लगातार उसने पांच वर्ष तक वह न्यायाधीश रहा हो या दस वर्ष तक वकालत कर चुका हो, तो वह सर्वोच्च न्यायालय का न्यायाधीश बनने योग्य है। नेक्स्ट है क्वेश्चन ट्वेल्व, सर्वोच्च न्यायालय का न्यायाधीश किस आयु तक पद पर रह सकता है? तो यह उम्र होती है पैंसठ वर्ष। देखिए बहुत कंफ्यूजन होता है, सर्वोच्च न्यायालय का न्यायाधीश जो है वो पैंसठ वर्ष की आयु तक पद पर रह सकते हैं और अगर हम उच्च न्यायालय की बात करेंगे तो हाई कोर्ट जो होता है उनके न्यायाधीश जो है वह बासठ वर्ष की आयु तक अपने पद पर रहते हैं और इसके बाद ये रिटायर्ड हो जाते हैं। नेक्स्ट है थर्टीन, सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश के वेतन भत्ते कहाँ से प्राप्त होते हैं? तो इनको जो वेतन भत्ते होते हैं वह भारत की संचित निधि से प्राप्त होते हैं। तो वहीं हम उच्च न्यायालय के अगर न्यायाधीशों की बात करें तो उन्हें वेतन भत्ते जो हैं वो राज्य की संचित निधि से प्राप्त होते हैं, लेकिन जब वो रिटायर्ड हो जाते हैं तब उन्हें जो पेंशन मिलती है वह भारत की संचित निधि से प्राप्त होती है।
क्वेश्चन 14, सर्वोच्च न्यायालय का प्रारंभिक क्षेत्राधिकार क्या है? सबसे फर्स्ट जो उनके अधिकार में आता है Supreme court के, तो वह क्या है कि वह नागरिकों के मूल अधिकार संबंधी विवाद, ये उसका अधिकार है कि यहाँ वह विवादों को सुनता है और न्याय करते हैं। केंद्र और राज्य के बीच में अगर कोई विवाद हो जाता है तो वो सुनवाई करते हैं। कौन? सर्वोच्च न्यायालय। क्वेश्चन 15, सर्वोच्च न्यायालय का अपीलीय क्षेत्राधिकार में क्या आता है? तो अपीलीय क्षेत्राधिकार में आता है संवैधानिक मामले, जिसमें संविधान की जो व्याख्या है वह इनका अधिकार है संविधान की व्याख्या करने का। नेक्स्ट है दीवानी मामले, जिसमें जमीन, जायदाद, विवाह, तलाक, इनसे संबंधित जो अपील है वह हम सर्वोच्च न्यायालय में कर सकते हैं। उसके बाद फौजदारी मामले, चोरी, मारपीट, हत्या, अपराध, इसके लिए भी हम अपील कर सकते हैं। तो आपने देखा कि सर्वोच्च न्यायालय जो है वह उसका अधिकार क्या होता है? संवैधानिक मामले, दीवानी मामले और फौजदारी मामले। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 16, न्यायिक पुनरावलोकन क्या है? देखिए यहाँ पर इस शब्द जो है यह कई बार हम एग्जाम में देखते हैं तो हमें इसका अर्थ ही नहीं पता होता है। अर्थ पता होगा तो हम उस ऑप्शन को थोड़ा सा समझकर भी कर सकते हैं। तो न्यायिक पुनरावलोकन है कि सर्वोच्च न्यायालय द्वारा ऐसे कानून को अवैध घोषित करना जो संविधान के प्रावधान के विपरीत है। मान लीजिए कि हमारी जो व्यवस्थापिका है या विधायिका है उसने कोई कानून बनाया और वह कानून जो है वो संविधान के प्रावधानों के विपरीत है, तो उन्हीं कानूनों को सर्वोच्च न्यायालय जो है वो अवैध घोषित करता है। इसी को कहते हैं न्यायिक पुनरावलोकन, यानी न्यायिक दोबारा से अवलोकन करना, पुनरावलोकन। ठीक है। क्वेश्चन 17, अभिलेख न्यायालय क्या है? अभिलेख न्यायालय का अर्थ होता है कि जो हमारा Supreme court है इसके द्वारा कोई भी निर्णय जो है प्रकाशित किए गए हैं उनका प्रयोग कानून की तरह करना। सर्वोच्च न्यायालय के द्वारा प्रकाशित किए गए निर्णयों का प्रयोग कानून की तरह करना, जो अक्सर हम जो न्यूज़पेपर वगैरह में भी देखते हैं कि सर्वोच्च न्यायालय द्वारा प्रकाशित किया गया है यह निर्णय, तो ये अब कैसे यूज किया जाएगा? ये एक लॉ की तरह यूज किया जाएगा, कानून की तरह इसका यूज किया जाएगा। क्वेश्चन 18, राजस्थान का उच्च न्यायालय कहाँ है? अब ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आपके एग्जाम में आने वाला क्वेश्चन है। राजस्थान का उच्च न्यायालय जोधपुर में है, याद रखना है, जोधपुर में है। नेक्स्ट है क्वेश्चन 90, राजस्थान के उच्च न्यायालय की पीठ कहाँ है? इसका आंसर है जयपुर। ठीक है, यहाँ कंफ्यूज नहीं होना है क्योंकि राजस्थान का उच्च न्यायालय हम जयपुर कर देते हैं क्योंकि हमें ऐसा लगता है कि जयपुर जो है वो कैपिटल है, तो हम आंसर जयपुर कर देते हैं। राजस्थान का जो उच्च न्यायालय है वो जोधपुर में है और इसकी जो ब्रांच है वो जयपुर में है।
क्वेश्चन ट्वेंटी, उच्च न्यायालय के न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करते हैं? हमने देखा कि हाई कोर्ट के जो मुख्य न्यायाधीश हैं उनकी नियुक्ति राष्ट्रपति कर रहे हैं। अन्य न्यायाधीशों की नियुक्ति जो है वह भी राष्ट्रपति कर रहे हैं मुख्य न्यायाधीश की सलाह पर। अब क्वेश्चन है कि उच्च न्यायालय के न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है? तो यहाँ पर आंसर जो है वह ये आता है कि राज्यपाल करते होंगे। नहीं, यहाँ पर जो न्याय इनकी नियुक्ति जो है वो राष्ट्रपति ही करेंगे, लेकिन राज्यपाल और सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश की सलाह पर। राज्यपाल और सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की सलाह पर राष्ट्रपति उच्च न्यायालय के न्यायाधीश की नियुक्ति करते हैं। 21 उच्च न्यायालय के न्यायाधीश किस उम्र तक अपने पद पर बने रह सकते हैं? तो यह बासठ वर्ष की उम्र तक अपने पद पर रह सकते हैं और सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश जो हमने देखे पैंसठ वर्ष की उम्र तक अपने पद पर रह सकते हैं। उच्च न्यायालय के न्यायाधीश बनने की मुख्य योग्यता क्या है? तो एक तो भारत का नागरिक होना चाहिए, ये तो अहम है। वह भारत के किसी भी राज्य में कम से कम दस वर्ष या किसी न्यायिक पद पर रहा हो या दस वर्ष तक उसने वकालत की हो, यह तो उच्च न्यायालय के न्यायाधीश बनने की योग्यता है। और वहीं हम अगर सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश की बात करते हैं तो सर्वोच्च न्यायालय का न्यायाधीश बनने के लिए वह हाई कोर्ट में उसने लगातार पाँच वर्ष तक वह न्यायाधीश रहा हो और दस वर्ष तक उसने वकालत की हो। और यहाँ पर क्या है अलग कि उसने किसी भी राज्य में कम से कम दस वर्ष तक किसी न्यायिक पद पर रहा हो। क्वेश्चन ट्वेंटी थ्री, जनहित याचिका की शुरुआत किसने की? अब हम ये सुनते हैं जनहित याचिका, ठीक है। तो यह जनता के लिए होता है, जनता की यह एक याचिका होती है। इस अर्थ को भी हम बाद में समझेंगे। जनहित याचिका जिसे हम पी I L भी कहते हैं, इन दोनों को ही आप याद रखना है। इसकी शुरुआत की थी पी एन भगवती ने। और देखिए जनहित याचिका का अर्थ क्या होता है कि जब नागरिक जो है वो अपने अधिकारों की रक्षा के लिए न्यायालय में प्रार्थना करते हैं, ठीक है, न्यायालय में जाकर प्रार्थना करते हैं, वही है जनहित याचिका। जन यानी कि मनुष्य यानी कि नागरिक और उनके हितों के लिए याचिका करना, प्रार्थना करना, और कहाँ करना, न्यायालय में जाकर प्रार्थना करना, ठीक है। क्वेश्चन ट्वेंटी फोर, त्वरित न्यायालय जिसे ट्रैक कोर्ट भी कहते हैं, ये क्या है? इसका आंसर है जिसमें गंभीर किस्म के कुछ विशेष प्रकरणों में लोगों को शीघ्र न्याय दिलाने के लिए स्थापित किए जाते हैं, उन्हीं को कहा जाता है त्वरित न्यायालय। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, ग्रामीण क्षेत्रों में ग्राम पंचायत स्तर पर शीघ्र एवं सुलभ न्याय दिलाने हेतु जिस किसके तहत ग्राम न्यायालय की स्थापना की गई है? तो ग्रामीण क्षेत्रों में ग्राम पंचायत स्तर पर शीघ्र और सुलभ न्याय दिलाने के लिए ग्राम न्यायालय एक्ट 2008 के तहत ग्राम न्यायालय की स्थापना की गई है।
क्वेश्चन 26, राजस्थान में पहला ग्राम न्यायालय कहाँ खोला गया है? इसको याद रखिएगा, पहला ग्राम न्यायालय जो है वो जयपुर के बस्सी में खोला गया है। जयपुर जो जिला है उसके बस्सी में खोला गया है पहला ग्राम न्यायालय। नेक्स्ट है, ग्राम न्यायालय में न्यायिक अधिकारियों की नियुक्ति किसके परामर्श से की जाती है? तो ग्राम न्यायालय में जो न्यायिक अधिकारियों की नियुक्ति है वह उच्च न्यायालय के परामर्श से की जाती है। क्वेश्चन 28, अपील किसे कहते हैं? निचली अदालतों के फैसले के विरुद्ध पुनः विचार करने के लिए किसी पक्ष का ऊपरी अदालत में जाना। मान लीजिए कि डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में किसी भी नागरिक की सुनवाई नहीं हुई, वह संतुष्ट नहीं हुआ, ठीक है, तो अब वो क्या करेगा, वो हाई कोर्ट में जाएगा, वहाँ जाकर अपील करेगा। अगर हाई कोर्ट में भी उसकी बात नहीं बनती है तो वो Supreme court में जाता है और इसे ही अपील कहा जाता है। तो वह कहता है कि मैं अब हाई कोर्ट में जाकर अपील करूँगा, मेरी यहाँ बात नहीं बनी है तो मैं अब Supreme court में जाकर अपील करूँगा। इसी को क्या कहते हैं, अपील। निचली अदालतों के फैसले के विरुद्ध पुनः विचार के लिए किसी पक्ष का ऊपरी अदालत में जाना अपील कहलाता है। क्वेश्चन 29, अपने अधिकारों की रक्षा के लिए न्यायालय में प्रार्थना करना क्या कहलाता है? तो इसकी हमने अभी बात की थी कि याचिका, ठीक है, अपने अधिकारों की रक्षा के लिए उच्च न्यायालय में प्रार्थना करना क्या कहलाता है, याचिका। इसी से क्या प्रारंभ की गई थी, जनहित याचिका। नेक्स्ट है 30, विधिक साक्षरता शिविरों का मुख्य उद्देश्य क्या होता है? इसका उद्देश्य होता है जनता को कानूनों की जानकारी देना, ठीक है, जनता को कानून संबंधी जानकारी देने के लिए शिविरों का आयोजन, शिविर जो है वो लगाए जाते हैं। इसे विधिक साक्षरता शिविर कहते हैं, जहां पर विधि यानी कि कानून, साक्षरता यानी कानून से संबंधित जानकारी देना। तो ये था आज का अंतिम प्रश्न। इसके बाद आपका एक और चैप्टर है और आपकी एट्थ क्लास की पॉलिटी पूरी हो जाएगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.